आज मैं आपके साथ चिकन की एक बहुत डिलिशस और मज़दार रेसिपी शेयर कर रही हूँ चिकन काली मिर्च ये बिल्कुल रेस्टरेंट डिस्टेल रेसिपी है जो कि घर में बहुत जल्द और आसानी से बनका तयार होती है इस रेसिपी में सौफ्ट और जूसी चिकन के पीसेस के साथ डिलिशस वाइट ग्रेवी का कॉम्बिनेशन बहुत मज़दार लगता है बहुत इस सिल्की स्मूध रिच और क्रीमी ग्रेवी बनती है जो कि आपको उंगलियां चाटनी पर मजबूर कर देती है तो आईए इस मज़दार से चिकन की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं चिकन काली मिर्च बनाने के लिए हमने 800 ग्राम चिकन के बोनलेस पीसेस लिए हैं इनमें से 2-3 पीसेस में ही बोन हैं बाकी पूरा चिकन बोनलेस हैं आप चाहें तो इसे पूरी तरह से बोनलेस या विद्बोन चिकन में भी बना सकते हैं एक टेबिल स्पून भरकर सफेज सिर्का भी डाल सकते हैं अब इन मसालों को हम चिकन में अच्छा से मिक्स कर लेंगे इसके बाद हम इसे कवर करेंगे और दो से तीन घंटों के लिए मेरिनेट करने के लिए रखेंगे अगर आपके पस वक्त कम हो तो आप इसे आदे घंटे के लिए मेरिनेट कर सकते हैं अब एक वाक में हम कौॉटर कर भर कर आइल डालेंगे और आइल को हलका सा गरम कर लेंगे अब इसमें हम दो सबजीलाईची और तीन लॉंग डाल देंगे और इन्हें हलका सा fry कर लेंगे क्योंकि इसकी gravy delicate होती है इसलिए जादा मसाले नहीं डालेंगे इन्हें हलका सा fry कर लेने के बाद इसमें हम 3 medium साइस की प्यास को roughly cut करके शामिल करेंगे और प्यास को medium to high flame पर 2 minute तक fry करेंगे प्यास को हमें ज्यादा dark नहीं करना है इसका कलर हलका सा translucent हो जाने तक fry करेंगे यह देखें प्यास का कलर हलका सा white होने लगे इस वक्त हम इसमें 6 हरी मिर्चों को बीच से slit करके डाल देंगे जो कि काफी तीखी है मिर्चों की quantity को आप अपने टेस्के मताबिक एड़्जस कर सकते हैं इसके साथ ही हम इसमें 10 काजू डाल देंगे जिनने हमने सोक किया है आप चाहें तो काजू की जगा बादाम या फिर मगस भी शामिल कर सकते हैं जिनने डालने से gravy में अची से थीकने से अरिचने साजा जाती है अब यह देखिये हमने हल्का सा इने fry कर लिया है इन्हे निकाल कर हम एक plate में रखेंगे और इनने ठंडा होने देंगे जब यह भी ठंडे हो जाएं इसके बाद हम एक grinder के jar में डालेंगे और हलका सा पानी डाल कर इनका एक ठिक सा पेस्ट बना लेंगे अब इनका पेस्ट हम बना कर साइड में रखेंगे और इसी वॉक में हम एक टेब sinaड बर कर बटर डालेंगे और बटर को मेल्ट होने देंगे यहां हमारा चिकन भी अच्छे से मेरिनेट हो चुका है तालावीस पर कोठ होने लगा है अब चिकन को हम निकाल कर एक प्लेट में रखेंगे और इसी वॉक में एक टीश्पून भर कर ओल डालेंगे और इसमें एक टेबल स्पून भर कर लहसन अदरक का पेस्ट डाल देंगे मेरे पास अगर आपके पास रनी हो तो आप उसे flame पर इसे भून लेंगे क्योंकि हम इस recipe में white gravy बनाने वाले हैं इसलिए हम मसाले को ज़्यादा dark नहीं होने देंगे medium flame पर इतना भूनेंगे कि मसाले में हलकी सी ठिकने सा जाए इसके बाद हम इसमे 1.3 cup भरकर fresh दही डाल देंगे चिकन को मेरिनेट करते वक्त भी हमने इसमें दही शामिल किया था जिसकी विज़े से हमने total इसमें 100 ग्राम दही का इस्तेमाल किया है और दही इसमें बिल्कुल fresh डालें तो ज़्यादा अच्छा flavor आता है दही को हम gravy में mix हो जाने तक भूनेंगे इसके बाद इसमें हम half teaspoon भरकर नमक डाल देंगे और साथ ही हम इसमें टेस्ट balance करने के लिए half teaspoon भरकर चीनी शामिल करेंगे जिसे कि इसका टेस्ट भी balance हो जाएगा और साथ ही हमारा restaurant वाला flavor भी इसमें आ जाता है अब अच्छे से mix कर लेंगे इसके बाद हम इसमें चिकन डाल देंगे जिसे हमने फ्राइ कर लिया था चिकन को हम ग्रेवी में अच्छे से mix कर लेंगे ताकि ग्रेवी का flavor चिकन में और चिकन का flavor ग्रेवी में रच बस जाए इसके बाद हम इसमें एक कब भर कर गरम पानी शामिल करेंगे और पानी को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि इसकी ग्रेवी जादा रनी नहीं बनती है इसलिए हम इसमें एक गब भर कर ही पानी शामिल करेंगे अब इसे कवर करेंगे और 8-10 मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पर कुप करने के लिए रखेंगे क्योंकि हमारा चिकन पहले से फ्राइ किया हुआ है इसलिए से गलने में जादा वक्त नहीं लगेगा जब ऑईल इस तरीके से सर्फेस पर आने लगे तो समझ लें कि चिकन अच्छे से कुक हो चुका है अब इसे एक अच्छा सा मिक्स दे कर हम इसमें एक टीसपुन बरकर फ्रेश कुटी हुई काली मिर्चे डाल देंगे जिसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है साथी भूने जीरे का पाउडर हाफ टीसपुन बरकर शामिल करेंगे और एक टीसपुन बरकर कसुरी मेथी इतनी सिल्की, स्मूध, रिच और क्रीमी बनी है। हम इसकी इसी कंसिस्टेंसी पर इसकी फ्लेम काफ करेंगे क्योंकि जब यह ठंडी होती है तो और जदा थिक होने लगती है। और इसे हम सर्फ कर लेने के बाद फ्रेश कुटी हुई काली मिर्चों से गारनिश करेंगे जिससे कि इसका टेस्ट और फ्लेवर और जदा इनहेंस हो जाता है। यह बहुत सिंपल ईजी और मज़दार रेसिपी है जिससे कि बिल्कुल रेस्टरिन स्टेल चिकन काली मिर्च बनकर त्यार होता है। आप इससे बना कर कुल्चों के साथ खमेरी रोटी पराठों के साथ सर्फ कीजे। सभी के साथ बहुत मज़दार लगता है। बिल्कुल फिंगर लिकिंग रेसिपी है जो कि आपको उंगलियां चाटने पर मजबूर कर देती है। तो आप इस मज़दार चिकन काली मिर्च को एक बार ट्राइ करके जरूर देखिएगा और अपनी फीडबेक मज़े जरूर दीजेगा। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके मेरी चैनल को सबस्क्राइब भी कर दीजेगा। उमीद करती हूँ कि चिकन काली मिर्च की डिलीशिस रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ फिर एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज।